भाई बहन की लाज रखवार टंट्या, सुने बैना की पुकार इस पार और उस पार, पल का मूंदा दौड़े आबे बार बार टंट्या। थाना चौकी फूक डारे, जुल्मी सीपड़ा का मारे, कहीं जूता कहीं हंटर की मार टंट्या। सूद खोरों का डरावे, खाता खूतड़ा जलावे, नंगा भूखा को दे रोटी का आधार टंट्या। ये अपने टंट्या मामा, आज मैं उनके चरणों में केवल अपनी ओर से नहीं, मध्य प्रदेश की साढ़े सात करोड़ जनता की ओर से दोनों हाथ जोड़ के और शीश झुका के प्रणाम करता हूं। अद्भुत क्रांतिकारी जिन्होंने भारत माता के पैरों से परतंत्रता की बेड़ियां काटने के लिए अपना पूरा जीवन कुर्बान कर दिया। और कई बार मन में तकलीफ होती है, आजाद हुए पचहत्तर साल हो रहे हैं, पुरानी सरकारों ने कभी टंट्या मामा की, कभी भीमा नायक की, कभी रघुनाथ शाह शंकर शाह की, कभी रानी कमलापति की, हमारे वीर बिरसा भगवान की कभी बड़े शहरों में प्रतिमा नहीं लगाई। लगाई तो एक खानदान की लगती रही, लेकिन आज मुझे संतोष है यह कहते हुए इंदौर की धरती पर आज टंट्या मामा की भव्य प्रतिमा का लोकार्पण हमारे गवर्नर साहब ने किया है। और चौराहा भी टंट्या मामा चौराहा होगा। उनके बलिदान को हम भूल नहीं सकते, कभी भुला नहीं सकते, लेकिन केवल मूर्ति लगाने से काम नहीं चलेगा। मेरे प्रिय बहन और भाइयों, आज का यह कार्यक्रम केवल कार्यक्रम नहीं है, यह सामाजिक क्रांति का शंखनाद है, यह आर्थिक क्रांति का शंखनाद है। सुनो मेरे बहनों और भाइयों, आज का दिन ऐतिहासिक दिन है। यह कार्यक्रम गरीब जनता की जिंदगी में बदलाव का कार्यक्रम है। और इसलिए आज मैं कह रहा हूं, मेरे भाषण को केवल भाषण मत मानना। मैं केवल बोलने के लिए नहीं कह रहा, एक तड़फ है, एक ललक है, एक जुनून है। टंट्या मामा के रास्ते पर चलकर अटल जी ने, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आदिवासी भाई बहनों के कल्याण का जो संकल्प लिया है, उस संकल्प को मध्य प्रदेश की धरती पर पूरा करने का। उसलिए मैं भाषण नहीं दे रहा। ये पेशा पेशा बार बार बात हो रही है। मैं आजकल लगातार हर जगह जा रहा हूं, पेशा क्या है ये पढ़ा रहा हूं। और आप जितने आज बैठे हैं, पेशा समझ गए जो जो वो हाथ ऊपर उठाओ। जो पेशा कानून को समझे पढ़ाए हाथ ऊपर उठाओ। एक बार फिर कह रहा हूं, जिनने पेशा कानून को समझ लिया है वो हाथ ऊपर उठाओ।
अभी कई रह गए हैं। तो बताओ आज पैसा पढ़ाऊं मैं आपको? अरे बोल के बताओ, गूँगे नहीं बनना है। पीछे तक बोलो पढ़ाऊं कि नहीं? उधर वाले बोलो पढ़ाऊं कि नहीं? तो ये सुनो, मैं हूँ मास्टर ट्रेनर, आज ट्रेंड करने आया हूँ। और ट्रेंड इसलिए कर रहा हूँ कि मेरे बहन और भाइयों पता ही नहीं चलेगा तो पैसा का उपयोग कैसे करोगे रे। तो मैं आज तुम्हें ट्रेंड करूँगा और तुम मेरे बेटा बेटियों नीचे जाके बाकी को ट्रेंड करना, ताकि सब समझ ले, जान ले ये पैसा क्या है और इसको मध्य प्रदेश की धरती पर लागू करें। अरे ये कर्मकांड नहीं है, आपकी जिंदगी बदलने का महाअभियान है, मध्य प्रदेश सरकार का महाअभियान। और आज मैं कह रहा हूँ अपने गवर्नर साहब के सामने, अपने नेतृत्व के सामने, ये पैसा लागू करना कर्मकांड नहीं है। मध्य प्रदेश की धरती पर हम इसे लागू करके ही चैन की सांस लेंगे। और इसमें आप सबका साथ चाहता हूँ, आगे पीछे जितने लोग बैठे, मैं सबका साथ चाहता हूँ। और आज पूछ रहा हूँ दिल से, बताओ सबका साथ मिलेगा? ऐसे नहीं, जोर से बताओ, आज बोलो सबका साथ मिलेगा? सबका साथ मिलेगा, मिलके करेंगे, जमाने को बदल देंगे। और जब सुनो, इस पेशा में कई हक, कई अधिकार दिए गए, लेकिन पहली बात मैं इस नेतृत्व से भी कहना चाहता हूँ, भाई ये पेशा किसी के खिलाफ नहीं है। कांग्रेसियों से कुछ नहीं बनता तो दूसरों को भड़का रहे हैं कि तुम्हारे खिलाफ है, तुम्हारे खिलाफ है। ये मामा कह रहा है साफ, पैसा कोई के खिलाफ नहीं है, सामान्य वर्ग के खिलाफ भी नहीं है, पिछड़े वर्ग के खिलाफ भी नहीं है। ये पैसा आदिवासियों के हक में है। 89 नवासी ब्लॉकों में लागू होगा, गाँव में लागू होगा, शहर में लागू नहीं होगा। और गाँव में भी अगर दूसरी जातियों के भाई बहन रहते हैं तो पेशा की ग्राम सभा में वो भी शामिल होंगे, उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा। ये फालतू भड़काने की कोई बात है ना करें भाई। अब इस पेशा में जो अधिकार दिए
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.